Hello everyone, welcome to Star IQ. मेरा नाम है सुनील और आज 20 नवंबर 2020 के हरियाणा करंट अफेयर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग जानेंगे। अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल चाहिए तो आप मेरे Telegram channel star IQ PDF को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, आप सभी को पता है कि SBI PO जो है अब बहुत ही नजदीक है, 31 जनवरी को एग्जाम होने वाला है। अपनी प्रिपरेशन को करने के लिए, अच्छे तरीके से करने के लिए अनअकैडमी जो है वो आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा कोर्स लेके आया है। Nimisha Bansal मैम जो है वो आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा कोर्स लेके आए हैं। इंग्लिश की educator हैं ये। फ्री टेस्ट सीरीज होगी SBI PO prelims के लिए, जिसमें होंगे English test series और उनका Analysis भी। ये टेस्ट बिल्कुल फ्री है, जल्दी से ENROLL करें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे और अपनी प्रिपरेशन को ट्रैक करें और एग्जाम क्रैक करें अनअकैडमी के साथ में। आगे बढ़ते हैं, कल आपसे सवाल पूछा था, उसका सही जवाब क्या होगा। वर्ष 2003 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा अधिकारी चंद्रशेखर ने हाल ही में किस जिले के मंडला आयुक्त के रूप में अपना कार्यभार संभाला है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था हमारा हिसार डिस्ट्रिक्ट, यानी कि डी ऑप्शन बिल्कुल ओके था। बढ़ते हैं आगे और आज का पहला क्वेश्चन, हरियाणा की पहली अस्पताल में बनाई जाने वाली आरटीपीसीआर लैब किस जिले में होगी? देखिएगा, हरियाणा में आरटीपीसीआर लैब तो ऑलरेडी बहुत है, लेकिन अस्पताल में नहीं है। ऑलरेडी अलग-अलग तरीके से लैब बनाई गई है। वो हॉस्पिटल में पहली बार लैब बन रही है हरियाणा के फरीदाबाद डिस्ट्रिक्ट के अंदर, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इसकी घोषणा की थी हमारे हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज ने। हालांकि देखिएगा ये अलग से लैब बननी थी फरीदाबाद में, लेकिन जगह नहीं मिल पाई थी, तो उसके बाद में जो है अभी रिसेंटली जो है हरियाणा स्वास्थ्य विभाग के निदेशक डॉक्टर बीके बंसल ने गुरुवार को ही रिसेंटली बीके हॉस्पिटल का दौरा किया और वहां पे जो है ये बीके हॉस्पिटल के अंदर ही लैब बनाई जाएगी, ठीक है, ताकि जितने भी पेशेंट आते हैं वहां पे ही उनका इलाज हो जाए और वहीं पे ही जो है उनकी टेस्टिंग भी हो जाए। आपको मैं बता देता हूं, हरियाणा के अंदर कई सारे टाइप के टेस्ट चल रहे हैं, ना केवल हरियाणा बल्कि पूरे भारत में। आरटीपीसीआर टेस्ट थोड़ा सटीक है, सबसे अच्छा तरीके से माना जाता है, जिसमें जो है आपका मुंह से या नाक से जो है आपका थोड़ा सा, जैसे नाक से एक पाइप डाली जाती है, ऐसे ही मुंह से, थ्रोट से ऐसे सलाइवा लिया जाता है और उससे जो है डीएनए और आरएनए की चेकिंग की जाती है। रियल टाइम पॉलीमेर से चेन रिएक्शन इस टेस्ट का नाम है पूरा, ये भी बात आप याद कर सकते हैं। अब जिक्र फरीदाबाद का हुआ है ना, तो फरीदाबाद के बारे में जिक्र करते हैं। फरीदाबाद के अंदर बड़खल झील है, फरीदाबाद के अंदर सूरजकुंड मेला भी लगता है, बाबा फरीद का टॉम भी है यहाँ पे, धोज सील भी है यहाँ पे, अरावली पर्वतमाला में है ये, ठीक है। दाऊजी का मंदिर, ठीक है, हालांकि दाऊजी का मंदिर जो है फरीदाबाद से हटा दिया गया है अभी। आपका ये किस जिले में है आप बता सकते हैं तो कमेंट में बताइएगा, ठीक है। वर्तमान में दाऊजी का मंदिर जो है, ये पुराने की बात कर रहे हो आप लोग, लेकिन वर्तमान में दाऊजी का मंदिर किस जिले में बताइए। नाहर सिंह की हवेली भी है, तो ये बात भी आप याद कर सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं तो हरियाणा में शुक्रवार को यानी कि 20 नवंबर को आज ही कोरोना वैक्सीन के तीसरे चरण का प्रशिक्षण शुरू हो जाएगा। आज कोरोना वैक्सीन का थर्ड ट्रायल स्टार्ट होने जा रहा है। हरियाणा के कौन से मंत्री इस चरण में भाग लेंगे या पहला इंजेक्शन सबसे पहले किसे लगेगा? तो हरियाणा के स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज जो है अपनी स्वेच्छा से इस ट्रायल के अंदर हिस्सा लेने वाले हैं। उन्होंने ट्वीट करके भी कहा है अभी रिसेंटली पीजीआई रोहतक का अंदर जो है ट्रायल होगा और इस वैक्सीन का नाम है कोवैक्सीन और ये भारत बायोटेक प्रोडक्ट जो कि हैदराबाद की कंपनी है उसके द्वारा जो है ये वैक्सीन जो है चलाई जा रही है या बनाई जा रही है। इसके अंदर तकरीबन जो है 200 के आसपास वॉलंटियर जो है उनको ये पहली डोज दी जाएगी। के अलावा ऐसा नहीं है कि हरियाणा में तीसरा वैक्सीन ये ट्रायल स्टार्ट हो रहा है, हैदराबाद में और गोवा में और रोहतक में तीन जगह पे जो है ये कोवैक्सीन का ट्रायल स्टार्ट हो रहा है, ये बात आप याद रखिएगा, ठीक है। हैदराबाद की फार्मा कंपनी भारत बायोटेक की दवाई है ये कोवैक्सीन, ये भी बात आप इंपॉर्टेंट तरीके से याद कर सकते हैं। और अंबाला कैंट हॉस्पिटल में <clears throat> आज दिन में 11 बजे जो है इनको कोवैक्सीन का इंजेक्शन दिया जाएगा या फर्स्ट डोज दी जाएगी इनको। और जिक्र हमारे हरियाणा के गृह मंत्री का भी करना चाहिए क्योंकि यही है हरियाणा के गृह मंत्री। इन्होंने जो है सीएम फ्लाइंग की तर्ज पे ही जो है वो एचएम फ्लाइंग भी बनाई है, वो भी बात आप याद कर सकते हैं। पानीपत में रिसेंटली इन्होंने मॉलिक्यूलर लैब की भी स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, वन रैंक वन पेंशन के लिए हरियाणा के अठारह इकतालीस छब्बीस पूर्व सैनिकों के लिए कितने करोड़ रुपए हाल ही में केंद्र सरकार ने जो है वो जारी किए हैं? तो केंद्र सरकार ने अभी रिसेंटली जारी किए हैं हरियाणा के लिए 909.28 करोड़, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अब थोड़ा यहां पे डेटा देखते हैं हम लोग। बकाया राशि जो है दो हजार तिरसठ पॉइंट इकतालीस करोड़ रुपए जारी की है पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ के लिए, ठीक है, जिसमें हरियाणा के लिए टोटल की बात कर रहे हैं तो इतनी है, पंजाब के लिए टोटल की बात करें तो एक हजार पिचानवे पॉइंट चार चार है और चंडीगढ़ के लिए कितनी है अट्ठावन पॉइंट छह नौ करोड़ है। वन रैंक वन पेंशन योजना जो है 2014 के अंदर जो है सबसे पहला एक बजट आया था, बजट के अंदर जो है इसके बारे में जानकारी मिली थी कि हाँ इसको जो है लागू किया जाएगा, एक्सेप्ट कर लिया गया था मतलब इस योजना को। 26 फरवरी 2014 को जो है इसके इंप्लीमेंटेशन के आदेश दिए गए थे और यह कहा गया था कि आगे 27 अप्रैल को 1 अप्रैल 2014 से जो है इसे इंप्लीमेंट कर दिया जाएगा पूरे इंडिया के अंदर वन रैंक वन पेंशन योजना। हाल ही में पंचकुला के सचिव महावीर सिंह को किस जिले का अतिरिक्त उपायुक्त लगाया गया है? पंचकुला के सचिव महावीर सिंह को अभी रिसेंटली जो है किस जिले का, कुरुक्षेत्र जिले का जो है इन्हें अतिरिक्त उपायुक्त लगाया गया है। देखिएगा रिसेंटली हरियाणा सरकार ने तुरंत प्रभाव से 5 तो आईएएस अधिकारी और 10 एचसीएस अधिकारियों का ट्रांसफर किया है। उनमें से कईयों को जो है डबल जिम्मेदारी भी मिली है, जैसे पलवल जिला नगर आयुक्त मोनिका गुप्ता है, इनको पलवल का अतिरिक्त उपायुक्त और साथ ही उन्हें पलवल के जो जिला नगर आयुक्त होते हैं उसका अतिरिक्त कार्यभार मिला। भिवानी के जो अतिरिक्त उपायुक्त है राहुल नरवाल, उनको वर्तमान कार्यभार के अलावा चरखी दादरी के अतिरिक्त उपायुक्त का कार्यभार।
महेंद्रगढ़ के उपमंडल अधिकारी है, ठीक है, जिनका नाम है विश्राम कुमार मीणा, इनको वर्तमान कार्यभार के अलावा कनीना के उपमंडल अधिकारी का कार्यभार दिया गया। करनाल उपमंडल अधिकारी आयुष सिन्हा को जो है उनके प्रेजेंट का जो काम है उसके अलावा इंद्री के उपमंडल अधिकारी का कार्यभार सौंपा गया। ऐसे ही जो है एचसीएस की बात अगर मैं करता हूं तो करनाल की सचिव आयुष्मान और भारत अभियान जो है उसके सचिव जिनका नाम है वीना हुड्डा, इनको जो है अतिरिक्त जो कार्यभार मिला है करनाल के सचिव का मिला है, ठीक है। और उसके अलावा नूह जिले के जो आयुक्त है मनीष नागपाल, इनको नूह का अतिरिक्त उपायुक्त लगाया गया और नूह जिला नगर आयुक्त का कार्यभार भी दिया गया एक्स्ट्रा। अच्छा, जींद के सचिव है सत्येंद्र दुहन, इनको जींद का अतिरिक्त उपायुक्त लगाया गया और साथ ही जींद के सचिव का कार्यभार भी। ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है प्यारे बच्चों, आप लोग इन्हें कॉपी पे नोट्स बना लेना क्योंकि ये नियुक्तियां पेपर में पूछी जाती है आपसे, बहुत इंपॉर्टेंट है ये आने वाले पेपर के लिए। फतेहाबाद के जो जिला नगर आयुक्त है, ठीक है, जिनका नाम है समर्थक सिंह खंगवाल, इनको फतेहाबाद का अतिरिक्त उपायुक्त लगाया गया और के साथ ही फतेहाबाद के जिला नगर आयुक्त का अतिरिक्त कार्यभार सौंपा गया। इंद्री उपमंडल अधिकारी सुमित सियाग को नरवाना के उपमंडल अधिकारी में लगाया गया। कुरुक्षेत्र सिटी मजिस्ट्रेट और मिल्क प्लांट कुरुक्षेत्र के महाप्रबंधक प्रीतपाल सिंह मोटसरा को उनके वर्तमान कार्यभार के अलावा लाडवा, एक लाडवा हिसार में पड़ता है, कुरुक्षेत्र में पड़ता है, कुरुक्षेत्र वाला है, का उपमंडल अधिकारी लगाया गया है, ठीक है। इसके अलावा हिसार की बात करते हैं तो अश्वीर सिंह है, उनको उपमंडल अधिकारी के साथ में एक्स्ट्रा पद दिया गया। इसके अलावा वीरेंद्र सिंह ढुल को बिलासपुर उपमंडल का नागरिक अधिकारी बनाया गया। कनीना उपमंडल अधिकारी रणवीर सिंह और नारनौल का जो उपमंडल अधिकारी उनको एक साथ ही पद मिल गया ये। और बरवाला उपमंडल अधिकारी राजेश कुमार को जींद का उपमंडल अधिकारी लगाया गया है। तो ये सारी कॉपी पे आप अलग अलग इन्हें पॉइंट बना के जरूर लिख लेना भाई। हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने हाल ही में घोषणा की है कि अब खालिस्तान सीईओ की अनुमति के बिना फिक्स डिपॉजिट से पैसा नहीं निकाल सकेंगे। आप सभी को पता है कि पंचायत चुनाव जो है बहुत ज्यादा पास में है और इस वजह से सरपंच है या पंचायत के सचिव है वो क्या करते हैं कि अपनी जो फिक्स डिपॉजिट है, जो एफडी है, वहां से पैसा निकालने की धांधली कर रहे हैं। तो अब बिना सीईओ की अनुमति के पंचायत सचिव और सरपंच ये दोनों ही जो है पैसा नहीं निकाल सकेंगे। ये भी हाल ही में घोषणा की है हमारे डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने। अभी रिसेंटली जो है 24 फरवरी से पहले पंचायती राज चुनावों की प्रक्रिया पूरी करवाई ली जाएगी हरियाणा के अंदर। जनवरी के लास्ट या फरवरी के फर्स्ट वीक के अंदर है ये चुनाव होने हैं, याद रखिएगा आप लोग। और इस बार तो आप सभी को पता है कि केवल पंचों के लिए जो है वो मतदान बैलेट पेपर्स के जरिए होंगे, बाकी सभी के ईवीएम के जरिए ही होने वाले हैं। वो भी बात मैंने आपको थोड़े दिन पहले ही बताई थी। 2016 में इससे पहले चुनाव हुए थे, आपको पता है हरियाणा में तीन चरण में हुए थे। एक तो 10 जनवरी को हुआ था, एक 17 जनवरी को हुआ था, एक 24 जनवरी को हुआ था। और फरवरी में सरपंचों का शपथ ग्रहण का समारोह था। तो अभी उसको टोटल पांच साल हो चुके हैं इसी वजह से ही। अच्छा, यहां थोड़ी सी इंपॉर्टेंट बात आपको बताता हूं जो आपके ग्राम सचिव के पेपर के लिए इंपॉर्टेंट होगी। हरियाणा में फिलहाल की बात कर रहा हूं तो मैं पच्चीस सौ पैंसठ महिला आरक्षित सरपंच है, ठीक है। अच्छा, 1400 पंचायतें अनुसूचित जाति के लिए, सोलह पिछड़ा वर्ग के लिए। अच्छा, करीब जो है आपकी तीन हजार सात नौ पंचायतें सामान्य श्रेणी की है। ऐसे ही जो है साठ हजार पंचायत सदस्यों में से पच्चीस हजार चार सौ बानवे महिलाओं के लिए है, पंद्रह हजार छह चार सौ सतासठ पद अनुसूचित जाति के लिए, इक्कीस हजार एक सौ चौबीस पिछड़ा वर्ग के लिए, चार सौ सोलह जिला परिषद सदस्यों में से एक सौ इक्यासी महिला है, छियानवे अनुसूचित जाति है और चौहत्तर पिछड़ा वर्ग है। ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट ले लेना, ग्राम सचिव के पेपर के लिए काम आएगी। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने तीन महान हस्तियों और प्रसिद्ध साहित्यकारों की प्रतिमाओं का जो अनावरण किया है अभी हाल ही में हरियाणा साहित्य अकादमी पंचकुला परिसर में। अच्छा, इन प्रतिमाओं का निर्माण जो है वो किसने किया है? तो इन प्रतिमाओं का निर्माण जो किया है वो किया है राम प्रताप वर्मा ने, यानी कि बी ऑप्शन जो रहेगा हमारा इस क्वेश्चन का वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, ये तीनों प्रतिमा किस किस की है? एक तो है संत सूरदास की जो कि चौदह सौ अठहत्तर से पंद्रह सौ तिरासी के बीच के, एक है बाबू बाल मुकुंद गुप्त की, ठीक है, अठारह सौ पैंसठ से उन्नीस सौ सात, और एक है सूर्य कवि पंडित लक्ष्मीचंद उन्नीस सौ तीन से उन्नीस सौ पैंतालीस के बीच के, ठीक है। तो इन तीनों को जो है, इन तीनों की प्रतिमा जो है अभी रिसेंटली अनावरण किया गया है पंचकुला के अंदर, पंचकुला साहित्य अकादमी के अंदर। एक और इंपॉर्टेंट बात, फरीदाबाद के महाकवि सूरदास का पैतृक गांव याद रखिएगा, सीही, पेपर में बहुत बार पूछा गया। बाबू बाल मुकुंद गुप्त है, इनका गांव है गुडियानी रेवाड़ी में, पेपर में पूछा गया है। सूर्य कवि पंडित लक्ष्मीचंद का गांव है गांव जाटी कला सोनीपत में, पेपर में पूछा गया। ये भी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट स्लाइड है पेपर के लिए, जरूर याद कर लेना आप लोग, ठीक है। और एक बात और है कि हरियाणा साहित्य अकादमी के निदेशक का नाम क्या है? चंद्र त्रिखा है। और जनसंपर्क और भाषा विभाग के मुख्य सचिव का नाम क्या है? धीरा खंडेलवाल है। आगे बढ़ते हैं, हरियाणा में किस जिले की रॉकी कुतिया को लंदन की एनिमल संस्थान ने अभी रिसेंटली गोद लिया है? तो ये है भाई फरीदाबाद की रॉकी कुतिया, ठीक है। कहते हैं ना दाना पानी लिखा हो तो आदमी कहीं पे भी जा सकता है। अठारह नवंबर को कार्गो प्लेन में बिठा के इसे लंदन ले जाया गया है। फरीदाबाद की पीपल्स जो आपकी पीपल्स फॉर एनिमल्स है उस संस्था से जो है इसको लिया गया है, अडॉप्ट किया गया है, गोद लिया गया है। लंदन ले जाने में तकरीबन इसको तीन लाख का खर्चा आएगा। आपको मैं थोड़ा बता देता हूं कि तकरीबन एक साल पहले इसके पांव कट गए थे ट्रेन की वजह से, आगे के दो पांव, और तब से जो है इसकी एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल हुई, थोड़ा सा यूं कहिएगा ये थोड़ा सा मुंह रख रख के आगे चल रही थी, तो इसके वैसे आर्टिफिशियल पैर लगाए भी गए थे लेकिन वो कामयाब नहीं रहे इन्फेक्शन की वजह से। वो वीडियो लंदन की संस्था ने देखी, ठीक है, और उसी संस्था ने जो है इसे अडॉप्ट कर लिया और अपने पूरे खर्चे पे इसे लंदन ले जाया गया है, ठीक है। फरीदाबाद के बारे में तो आपको मैंने पहले ही पढ़ा दिया। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि देखो एक क्वेश्चन सबसे पहले अंतरिक्ष में कौन सी कुतिया गई थी, अगर आपको याद हो तो लाइका उसका नाम था, ठीक है। ऐसे ही ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट होगा, हरियाणा से पहली कुतिया है जिसको अडॉप्ट किया गया है लंदन की संस्था के द्वारा, जिसका नाम है रॉकी, ठीक है।
तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा, हरियाणा के युवाओं के लिए स्किल निखारने के उद्देश्य से हरियाणा के हर एक जिले में क्या खोले जाने की घोषणा की गई है? तो हरियाणा के हर एक जिले में मॉडल कौशल केंद्र खोले जाने की घोषणा की है हरियाणा के मुख्यमंत्री के द्वारा। हरियाणा के युवाओं की स्किल को निखारने के उद्देश्य से हर एक जिले के अंदर खोले जाएंगे मॉडल कौशल केंद्र, जहां पे स्किल डेवलपमेंट पे ध्यान दिया जाएगा और स्किल को निखारा जाएगा। न्यूनतम समर्थन मूल्य पर सबसे ज्यादा फसलों की खरीद करने वाला हरियाणा देश में कौन सा राज्य बन गया है? तो हरियाणा देश के अंदर पहला ही राज्य बन गया है भाई, ए ऑप्शन सही है एमएसपी पे खरीद करने के लिए। और के साथ ही जो है मत्स्य उत्पादन बात करते हैं 2013 से 14 के बीच में हरियाणा का इतना था, लेकिन 2019 और 20 में जो है बढ़ के इतना हो गया 17 33 16 मैट्रिक टन। ये घोषणा अभी हाल ही में हरियाणा के जो कृषि मंत्री है जेपी दलाल उन्होंने की है, ये भी बात आप याद कर सकते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरखो बैंक के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है रिसेंटली? तो हरखो बैंक के नए चेयरमैन के रूप में रिसेंटली श्री अरविंद यादव को नियुक्त किया गया है। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। हरको का फुल फॉर्म है Haryana state cooperative apex bank limited, ठीक है। अब इस बैंक की स्थापना कब हुई थी कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। और ये बैंक किस मंत्री के अंतर्गत आता है? ये हमारे कॉर्पोरेशन मिनिस्टर श्री बनवारी लाल के अंतर्गत आता है। और अरविंद यादव जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है हरको बैंक के नए चेयरमैन। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। आपके लिए क्वेश्चन है कि हरियाणा सरकार ने बड़ा कदम उठाते हुए घोषणा की है कि अब कहां पे जो है वो आपकी ये खोलने वाली है गौशालाएं, पुलिस लाइन में, जेलों में, अंबाला छावनी में या इनमें से कोई नहीं? बताइए विस्तार से। कल फिर हाजिर होऊंगा लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना। Thank you, thank you so much.